नमस्कार, मैं हूं राशिका बजाज और आप देख रहे हैं GN Bharat. Bhojpuri, Magahi, Maithili भाषा को लेकर विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा है। इसी को लेकर अखिल भारतीय मंच ने एक बैठक का आयोजन किया और कई विभिन्न पहलुओं पर चर्चा की।
देखिए, इन दिनों राज्य में bhasha vivad को लेकर लोगों में काफ़ी भय का माहौल व्याप्त हो चुका है। क्योंकि सरकार के द्वारा जो प्रायोजित कार्यक्रम चल रहा था, अब लोगों में ऐसा ऐसा लोगों में चर्चा चल रहा है। उसका कारण है कि राज्य में आसीन जो शिक्षा मंत्री हैं जगन्नाथ महतो जी, उन्होंने भाषा को लेकर कुछ खास लोगों को, समुदाय को उन्होंने निजी हमला किया, खास करके बिहारी बोलकर, और भोजपुरी, मगही, मैथिली, अंगिका जो कि राज्य में द्वितीय राजभाषा का दर्जा प्राप्त है, उसको उन्होंने लोगों के जनभावनाओं को भड़काकर सरकार से अपील करके इसको निरस्त करवाने का काम किया। बोकारो धनबाद में कुछ दिन पहले सरकार के द्वारा इस भाषा को हटा दिया गया क्षेत्रीय भाषा की सूची से। उसके बाद पूरे राज्य में एक जनाक्रोश फैल गया है, बढ़ गया है। हम लोग अखिल भारतीय भोजपुरी मगही मैथिली मंच के माध्यम से लोगों से हम लोग अपील कर रहे हैं कि ऐसा कोई काम नहीं करना है जिसमें राज्य सरकार हम लोगों को कोई जवाबदेह ठहराए कि आप लोग जो है राज्य को अशांत करने की ओर जा रहे हैं। लेकिन चिंता की बात यह है कि सरकार के मंत्री और विधायक, खास करके झारखंड मुक्ति मोर्चा और विपक्ष के क्षेत्रीय पार्टी के नेता आजसू पार्टी, उनके एमपी और एमएलए तो खुलकर बोल रहे हैं और उनके सुप्रीमो सुदेश महतो जी भी लगातार इस भाषा के विरोध में अपनी आवाज़ बुलंद कर रहे हैं। सरकार से उनकी मांग है, लेकिन हमला जो है इन भाषाई लोगों पर भी किया जा रहा है कि लोग खाना कमाने आए हैं, इनका राज्य में कोई योगदान नहीं है और बिहारी लोग को जो है नौकरी में कहीं कोई प्राथमिकता नहीं मिलनी चाहिए, पूरे राज्य से इस भाषा को हटा देना चाहिए। जबकि हम लोग पूर्व से निरंतर बोलते आ रहे हैं कि भोजपुरी, मगही, मैथिली, अंगिका युगों से लोग यहाँ पर आ रहे हैं, बरसों बरसों से लोग रह रहे हैं। तीसरे चौथी पीढ़ी जो है लोगों का यहाँ पर, परिवार के लोग का यहाँ आसन रहा है। सबके बाल बच्चे यहाँ स्कूल में, कॉलेज में पढ़ रहे हैं। कई परिवार का, बहुसंख्यक परिवार यहाँ नौकरी सर्विस में है, रोजी रोजगार में है, बिजनेस में है, बड़े बड़े उद्योग धंधा में है।
चाहे शिक्षा के व्यवसाय में हो, चाहे स्वास्थ्य के व्यवसाय में हो, सामाजिक सेवा में भी काफ़ी आगे हैं। राज्य में जो सरकार चल रही है, जितने पार्टी में जो जनप्रतिनिधि निर्वाचित हैं, इसी भाषा से अधिकांश लोग बिलोंग करते हैं। 40 से 50% लोग जो है कि इस भाषा के लोग जो है कि यहाँ पर अभी विधायक हैं, कई पूर्व भी हैं। लेकिन जो ये समाज तोड़ने वाली बात लगातार सरकार के मंत्री के द्वारा प्रतिदिन बोलते रहना, इससे राज्य में जो है कि एक विषमता फैला है और उसको लेकर अब लोगों में गली गली में, कॉलोनी में चर्चा का विषय हो गया है कि कहीं ना कहीं जो है भाषा को लेकर, भाषा को माध्यम से, भाषा के आड़ में 1932 का खतियान को आगे कर फिर से जो 2002 में जो 24 जुलाई को घटना हुआ था जो डोमिसाइल का, शायद आप लोगों को जानकारी नहीं होगा लेकिन चर्चा में है। 2002 में बहुत भीषण जो है आंदोलन हुआ था। राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री आदरणीय बाबूलाल मरांडी के द्वारा 1932 का खतियान लागू करने को लेकर डोमिसाइल नीति उन्होंने लाया था, जिसको राज्य की जनता ने एक्सेप्ट नहीं किया। नतीजा क्या हुआ कि सरकार अपने आदेश पर अड़ी रही और नतीजन क्या हुआ कि हमारे समाज के लोग और जो आदिवासी हमारे भाई परिवार के लोग जो है वो जो है कि उनके कई लोग शहीद हो गए। मिला क्या राज्य में सरकार को? सरकार को मिला क्या? सरकार को ये मिला कि कई लोगों का जान चल गया, गरीब असहाय परिवार के बच्चे गार्जियन सब चले गए, लेकिन सरकार जस के तस रह गई, कुछ प्राप्त नहीं हुआ। वही आंदोलन जो है 1932 के मामले को स्थगित करवा दिया। पुनः जो है 1932 का मांग किया जा रहा है विभिन्न संगठनों के द्वारा, सरकार में बैठे मंत्रियों के द्वारा, विधायकों के द्वारा और विपक्ष के क्षेत्रीय पार्टी के द्वारा ऐसा दबाव बनाया जा रहा है। ऐसा प्रतीत होता है कि 2002 का फिर से पुनरावृत्ति झारखंड में होने की स्थिति में राज्य आ गया है। हम लोग कहते आ रहे हैं, लेकिन उसको तो प्रमाणित कर दिया झारखंड के रक्षक, संविधान के रक्षक महामहिम राज्यपाल साहब ने। कल उनके द्वारा आधिकारिक रूप से गृह मंत्रालय को रिपोर्ट दिया गया और बताया गया कि राज्य में विधि व्यवस्था चरमरा सकती है, गड़बड़ा सकती है। जो रिपोर्ट है राज्य के कोने कोने से इंटेलिजेंस का कि डोमिसाइल का पुनरावृत्ति संभव है bhasha vivad के नाम पर, और 1932 स्पष्ट शब्दों में कई अखबारों में पृष्ठ पर आया है। तो हम लोग जो है कि हम लोग भी अब सतर्क होने का काम कर रहे हैं। इसको लेकर आज हमारी कुछ इम्पोर्टेंट लोगों की बैठक थी। बैठक में निर्णय लिया गया कि राज्य में एक दो खास भाषा को चौबीसों जिला में लागू कर दिया गया।
जिसमें एक राष्ट्रभाषा भी है उर्दू। हम लोग उर्दू का विरोधी नहीं हैं। उर्दू का इतिहास भारत में स्वर्ण अक्षरों में लिखा गया है और आजीवन अनंत काल तक रहेगा, जब तक ये धरती रहेगी। लेकिन उनके समुदाय से हम सम्मान करते हैं, स्वागत करते हैं कि सरकार ने चौबीसों जिला में उसको लाया, किंतु हिंदी जो मेरा राष्ट्रभाषा है उसको आपने लागू नहीं किया। वो हिंदी बोलने वाला लोग परीक्षार्थी नहीं होंगे, उसको नौकरी में लाभ नहीं मिलेगा प्रतियोगी परीक्षा में। तो क्या भाषा के नाम पर समाज तोड़ने का निर्णय लीजिएगा माननीय मंत्री और सरकार के मुखिया माननीय हेमंत सोरेन जी? आपकी मानसिक दिवालियापन का परिचायक है निर्णय। आपने मगही और भोजपुरी को जो बोकारो धनबाद से हटाया है, एक प्रायोजित निर्णय है। और इस निर्णय के खिलाफ में 1.5 करोड़ की आबादी हमारा जो भोजपुरी मगही हिंदी बोलने वाले लोग हैं, मैथिली बोलने वाले लोग हैं, अंगिका बोलने वाले लोग हैं, हिंदी बोलने वाले, खोरठा बोलने वाले लोग हैं, चाहे उड़िया बांग्ला के लोग हैं, कमर कस चुके हैं। जब समाज में सम्मान ही नहीं रहेगा, भाषा की अस्मिता जीवित नहीं रहेगी, तो हम राज्य में रहकर क्या करेंगे? तो अब मंच का मांग है कि चौबीसों जिला में हमारा भोजपुरी, मगही, मैथिली, अंगिका की अब भाषा को लागू किया जाए, जैसे आपने उर्दू को और भाषाओं को लागू किया है। अब मैं एक बोकारो और धनबाद के लिए नहीं लड़ रहा हूँ, ये मंच का स्पष्ट मांग है कि पूरे राज्य में, समूचे राज्य में लागू होना चाहिए। दूसरा, अगर जो आप निर्णय 4 दिन पहले जो भाषा निरस्त करने का लिए हैं बोकारो धनबाद से, उसको अविलंब बहाल कीजिए। अगर आप बहाल नहीं करते हैं तो समाज में टकराहट की स्थिति उत्पन्न हो रही है, उसकी जवाबदेह स्वयं सरकार होगी। आप लोगों के माध्यम से मैं सरकार को संदेश देना चाहता हूँ, अपील कर रहा हूँ, आग्रह कर रहा हूँ, चूंकि जो सरकार के मुखिया है वह एक धर्मनिरपेक्ष विचारधारा के वो जो है कि व्यक्तित्व के परिचायक है। उनके पिताजी आदरणीय गुरुजी का संघर्ष बड़ा जीवन रहा है, लेकिन उन्होंने कभी इतना बड़ा जो है अपरिपक्व निर्णय नहीं लिया अपने राजनीतिक जीवन में। उन्होंने भी सत्ता में रहा कई बार और बड़े बड़े उन्होंने आंदोलन में रहा, देश बनाने में भी उनका काफ़ी योगदान रहा, कई मोर्चा में भी उन्होंने अपनी भूमिका निभाई। लेकिन जो है वर्तमान सरकार के हमारे जो मुखिया हैं, हम लोग के सहयोगी, उनका निर्णय से लोग काफ़ी आहत हैं। ये बहुत बड़ा सवाल है। इसको लेकर हम लोग इस रविवार को, आने वाले रविवार को 27 तारीख को इस भाषा के निर्णय के खिलाफ में जो इन्होंने बोकारो धनबाद से हटाया और इनके मंत्री और नेताओं के द्वारा जो बयान आ रहा है कि अब पूरे राज्य से हटा दीजिए, उसके खिलाफ में हम लोग प्रतिकार सभा करने का निर्णय ले लिए। हमारा आंदोलन की शुरुआत 20 तारीख को धुरवा बस स्टैंड में जो डोमिसाइल आंदोलन में शहीद हुए थे हमारे लड़के दीपक, बबलू और आर के सिंह, उनका शहीद स्थल पर हम लोग ने श्रद्धांजलि दिया और श्रद्धांजलि के दौरान हम लोग ने संकल्प लिया कि अब जो है कि हम लोग को अपने अस्मिता और मान सम्मान के लिए, ये भाषाई बहुसंख्यक समुदाय को रक्षा करने के लिए, और जो तीसरे चौथे पीढ़ी से लोग यहाँ पर रह रहे हैं और 1932 खतियान के खिलाफ में हम लोग ने उस दिन संकल्प ले लिया है कि अब हमारा प्रतिकार सभा पूरे राज्य में जिला स्तर पर होगा, जिसकी शुरुआत रविवार को हम लोग रांची से हरमू के विद्यानगर के धर्म स्थल से शुरू करने जा रहे हैं। ये आप लोग मैं बता दे रहा हूँ, 11 बजे से उस दिन हम लोग का कार्यक्रम होगा। उस दिन हम लोग कुछ प्रमुख साथियों को बुलाएंगे, उसको हम लोग सभा में तब्दील करेंगे और उस दिन हम लोग पूरे राज्य को संदेश देंगे, लोगों को जागरूक करेंगे। मेरा कोई भावना जो है अहिंसात्मक कोई भावना मेरी नहीं है। हम लोग बापू के रास्ते पर चलने वाले लोग हैं। जो भारत का संविधान, भारत का लोकतंत्र में जो व्यवस्था है, उसी के तहत हम अपनी आवाज़ और अपनी रक्षा की गुहार करेंगे। इसलिए 27 मार्च को, 27 फरवरी को, सॉरी, इसी रविवार, जो राज्य के लिए सुखद नहीं होगा, ये मैं आपको स्पष्ट बता दे रहा हूँ।
मतलब कि 2002 की स्थिति वापस से हो सकती है।
संभावना दिख रहा है जब राज्य के हमारे संविधान के रक्षक जो हैं महामहिम राज्यपाल ने स्पष्ट तौर पर कल गृह मंत्रालय को उन्होंने आधिकारिक रूप से सूचित किया है कि bhasha vivad 1932 का इशू और जो राज्य में विधि व्यवस्था है उसको लेकर गृह मंत्रालय को उन्होंने अवगत कराने का कोशिश किया है। तो मैं तो एक आम नागरिक हूँ, जो मुझे दिख रहा था मैं बोल रहा था, लेकिन अब तो सरकार के बैठे जो प्रोटोकॉल का जो हेडमास्टर हैं, जो चेयरमैन हैं, उन्होंने खुद जो एक अनुशंसा किया है भारत सरकार के गृह मंत्रालय को, तो हमारी बात उनके आधार पर ही है। लेकिन हम लोग की आशंका विगत दिनों से था, जो हम पहले कई बार लोगों को बोलते हैं, इस लेकर हम लोग जो कि अपनी तैयारी कर रहे हैं और लोग में हम लोग जागरूक करने का काम प्रतिकार सभा के माध्यम से शुरू कर रहे हैं। लेकिन मेरा विनम्र विनती फिर से है, आप इस राज्य के वासी नहीं हैं, आप रिफ्यूजी या डुअल दर्जा का भी नागरिक नहीं है, तो हम लोग अपने सम्मान के लिए एक अलग मगध राज्य प्रदेश बनाने का भी मांग करेंगे। ये एकदम स्पष्ट शब्दों में संदेश है, जिसमें राज्य का आधा हिस्से का बंटवारा हम मांगेंगे। इसके लिए जो भी कुर्बानी देनी पड़ेगी हम लोग देने के लिए तैयार हैं।
और सरकार में जितने भी शामिल हैं या विपक्ष में जो भोजपुरी, मगही, मैथिली, अंगिका बोलने वाले जो विधायक हैं, इस भाषा से जो संबंधित लोग हैं, जो बिहार के रहने वाले हैं, यूपी के रहने वाले हैं या दूसरे प्रांतों के रहने वाले हैं, इस भाषा के जो समर्थक और जो बोलने वाले लोग हैं, उनको खुलकर सरकार के इस निर्णय के खिलाफ में आना पड़ेगा। नहीं आएंगे तो उनको भी हम लोग घेरने का काम करेंगे, याद रखिएगा। और उस परिस्थिति में बोलिए, उस परिस्थिति में इनकी जवाबदेही सरकार की होगी और विधायकों की भी होगी, जीते हुए विधायकों की। इसलिए होगी कि उनको जनता ने जिता कर इसलिए भेजा था कि हमारी हक और आवाज़ और अधिकार की बात को रखिएगा।
ये विद्यानगर रोड नंबर 1 है ना पुल, हाँ, पुल के पास देखिए गाड़ी लगा हुआ है।
हमारा हक अधिकार का हनन हो रहा है और जनप्रतिनिधि जो निर्वाचित विधायक है चुप रहेंगे, हम लोग चुप रहने नहीं देंगे। उसके लिए हम लोग 4 ग्रुप का एक कमेटी बनाए हैं। 4 ग्रुप जो है कि अलग अलग सभी विधायकों से, पार्टियों के लोगों से लोग मिलेगा और अपना बात जो है कि हम लोग रखेंगे कि ये हम लोग का कार्यक्रम है और इसको आप सरकार के पटल पर ले जाइए, सदन में दबाव बनाइए, सदन मत चलने दीजिए जब तक इसमें फैसला नहीं हो जाता है। यही जो है कि हम लोग का मुख्य बात है।
एक बात बताइए, हमेशा ये बात कहा जाता है कि झारखंड जो है वो हमेशा आदिवासियों के लिए बोल के झारखंड बना है, हमेशा ये बात कहा जाता है। ये स्टेटमेंट पे आप क्या कहेंगे?
देखिए, देश प्रदेश चलता है संविधान से, व्यवस्था से, कानून से। राज्य का जो बंटवारा हुआ, जो गठन हुआ, तो हिंदी प्रदेश के नाम पर हुआ, हिंदी बोलने वालों के नाम पर। कोई जाति, कोई धर्म, कोई जो है कि वर्ग का उसमें जिक्र नहीं है। लेकिन चूंकि झारखंड में आदिवासी समुदाय के लोग ज़्यादा रहते हैं, इस मांग में उन लोगों का योगदान काफ़ी रहा है, हम इसे इनकार नहीं कर सकते हैं। लेकिन बिहार से झारखंड बटा ये नहीं भूलना चाहिए। हम लोग भाई जो है बाप से अलग हुए हैं, लेकिन खानदान तो एक ही है। उसको आप अलग अगर आप नापिएगा भापिएगा कि नहीं आप अलग हैं, यही तो मेरा बात है, लड़ाई है। आदिवासी समाज को विकासशील बनाने के लिए, विकसित बनाने के लिए हम लोगों ने ओबीसी समाज के 27% आरक्षण को काट के आपने 14 कर दिया। हमारा 13% आरक्षण को ट्राइबल समाज को दिया, हम लोगों ने विरोध कभी नहीं किया। शेड्यूल कास्ट का 14% जो आरक्षण था उसको काट के आपने 10 कर दिया, उसके 4% को ऐड करके आदिवासी समाज को दिया, ट्राइबल समाज को, हम लोगों ने विरोध नहीं किया, उनको आपने 26% आरक्षण दे दिया।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।